राजू के उम्र कोई 10-12 साल की थी, उसे बाहर की चीज़े खाने की बुरी लग थे, उसे घर का खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, उसके मम्मी पापा उसे लाग समझाते, मगर उस पर कोई असर नहीं होता था एक दिन राजू स्कूल से घर आया, मम्मी मम्मी मुझे भूग लगी है, बैठो, मैं अभी तुम्हारे लिए पोहा बना देती हूँ नहीं, मुझे पोहा नहीं खाना है, तो फिर केले है, सेभ है, घा लो नहीं, मुझे तो चिप्स खाना है और पैपसी पीनी है, वो तो घर में नहीं है तो लाओ पैसे दो, मैं बाहर से लेकर आता हूँ इस तरह राजू ने घर का खाना नहीं खाया और मा से जित कर पैसे लेकर बाहर चला गया उसी शाम मा ने पराठे और आलू गोभी की सबसी बनाई थी मा पिताजी और राजू तीनों खाने की टेबल पर बैठे थे राजू को खाना पसंद नहीं आ रहा था वो खान नहीं रहा था क्या हुआ राजू बेटा खा किने रहे हो मुझे गोभी की सबसी पसंद नहीं है पापा तो क्या इतनी राथ को तुमारे लिए छपपन भोग बनाए जिपचाब खालो राजू से खाना नहीं खाय जा रहा था उसका मन तो पेटीज और आइस्क्रीन खाने का कर रहा था आखर उसने मम्मी पापा की नजरों से बचा कर पराठे और सबजी वहीं पास रखे फूलदान में डाल दिये फिर वो अपने कमरे में चला गया अगरे दिन राजू स्कूल जाने को तयार था मम्मी उसके लिए दूद लेकर आई ले दूद पी ले नहीं मुझे दूद पसंद नहीं है मैं नहीं पियोंगा तब ही वहाँ उसके पापा आ गए उनके डर से राजू ने दूद का ग्लास ले लिया मगर फिर उसने वही किया और उनकी नजर बचा कर दूद को खिड़की से बाहर उडेल दिया और फिर स्कूल चला गया उस दिन जब मम्मी घर की सफाई कर रही थी तब उन्हें फूलदान से राद के पराठे और सबजी विली तब ही उसके पापा भी वहाँ आए और बोले तुम्हारे लाडले ने सुबह सारा दूद खिड़की से बाहर उडेल दिया था देखो मेरी चपलों पर भी दूद लग गया है इस देश में करी सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिन्हें दूद देखने को भी नहीं मिलता और इसे मिलता है तो इसे उसकी कदर नहीं है और उसने रात का खाना भी फूलदान में डाल दिया था हे भगवान इस लड़के का में क्या करूँ इसकी क्लास के सारे बच्चे आगे बढ़ते जा रहे हैं और एक ये है इसी वज़े से इसकी सेहत भी दिन पर दिन गिरती जा रही है जब खाना ही ठीक से नहीं खाएगा तो सेहत कैसे बनेगी बाहर का अंट शंट खाने के आदद जो पढ़ी है से ए जी आप कुछ कीजिये न अब मैं क्या करो राजू कोई दूद पिता बच्चा तो नहीं है चो मैं जबरदस्ती उसके मुँ में खाना ठूस दूँ हो सकता है उसके स्कूल की मैडम हमारी कोई मदद कर सके ये सोच मम्मी पापा अगले दिन राजू के स्कूल की मैडम से मिलने गए और उनसे अपनी समस्या बताई हम समस्या तो गंभीर है ठीक से ना खाने पिने की वज़े से राजू पढ़ाई में भी पिछड़ रहा है वो क्लास के दूसरे बच्चों से खेल खूट में भी काफे पीछे रहता है तो आप ही कुछ बताईए मैडम की इस समस्या से कैसे निप्टा जाए राजू को समझाना पड़ेगा कि बाहर की ये उल्टी सीधी खाने की चीज़े शरीज को कितना नुकसान पहुँचाती है मेरे पास एक तरकीब है ध्यान से सुनिये मम्मी पापा दोनों मैडम की बार ध्यान से सुनने लगते है अगले हफ़ते राजू के जन्मदिन की पार्टी थी उसके सारे दोस्त और मैडम भी पार्टी में आई थी उस दिन राजू को खाने की पूरी छूट थी उसने जी भर कर चिप्स, बर्गर, पेटीज और आइसक्रीम खाई और कोलरिंग पिया जब पार्टी खत्म हुई तो मैडम राजू को एक प्यारा सा पौधा देते हुए बोली ये लो पेटा, तुम्हारे जन्मदिन का तोफा ये पौधा बहुत अनोखा है ये जिसके पास रहता है उसे कभी किसी चीज की कमे नहीं होती है तुम इसका खयाल रखोगे न राजू को वो पौधा बहुत पसंद आया वो बोला जी मैडम, मैं इसका बहुत खयाल रखोगा पार्टी खत्म हो गए और सब अपने अपने घर को चले कर राजू भी अपने पौधे को लेकर अपने कमरे में सोने चला गया अगले दिन मम्मी, थोड़ा पानी दिना मुझे अपने पौधे में पानी डालना है पानी क्यों? कोल्डरिंग डाल दे कोल्डरिंग क्यों मा? तुझे बहुत पसंद है न? अपने पौधे को भी वही पिला हो सकता है कोल्डरिंग पी कर तेरा पौधा जल्दी जल्दी बढ़ने लगे मम्मी आप भला कैसे बात कर रही है किसी पौधे में कोई कोल्डरिंग डालता है क्या क्यों जब तू कोल्डरिंग पी सकता है तो तेरा ये पौधा क्यों नहीं मम्मी के कही अनुसार राजू ने पौधे में कोल्ड रिंग डाल दिया अब तो फिर ऐसा ही होने लगा राजू जब भी मम्मी से पानी डालने को कहता मम्मी उसे कोल्ड रिंग डालने को कहते थी और राजू भी पौधे में कोल्ड रिंग डाल देता था इस तरह से पौधा धीरे धीरे सूखने रधा राचु को समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है उसने अपने पापा से पूछा पापा मैं तो पौधे में पानी से भी अच्छी चीज़ कोल्डरिंग डालता हूँ मगर फिर भी मेरा पौधा सूखता जा रहा है लगता है इसमें खाट डालनी पड़ेगी खाट कहां से मिलेगी पापा? तुम्हारे पास ही तो है तुम जो चिप्स और पेटीज खाते हो उसी को चूरा बना कर पौधे में डाल दो मगर क्या ये पौधे के लिए अच्छा होगा पापा? क्यों नहीं होगा? जब तुम्हें अच्छा लगता है तो पौधे को भी अच्छा लगेगा? पापा के कही अनुसार राजु ने पौधे में चिप्स और पेटीज का चूरा डाल दिया इससे हालत ये हो गए कि पौधा और भी सोग गया राजु को समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपने पौधे को बचाने के लिए क्या करे वो अकेला बैठा सोची रहा था कि तभी उसके ममी पापा कमडे में आए पता है बिटा तुम्हारे पौधे के ऐसी हालत क्यों हुई तुम इसमें पानी की जगा, कोल रिंग और खाद की जगा, चिप्स और पेटिस डाल रहे थे इन्ही चीजों ने पौधे को नुकसान पहुचाये है ठीक वैसे ही जैसे ये सारी चीजे तुम्हारे शरीर को नुकसान पहुचाती है जिस तरह पौधे को सही खाद और पानी नहीं मिलने से वो सूखने लगा है उसी तरह तुम्हारे शरीर को सही पोशक तत्व नहीं मिलने से वो अंदर से कमजोर होता जा रहा है और तुम पढ़ाई और खेल कूद में अपने दोस्तों से पिछड़ते जा रहे हो ये बाहर की चीज़ें जैसे पिज़ा, बर्गर, पेटीज, कोल ड्रिंक खाने पीने में तो बहुत अच्छे लगते हैं मगर इनमें कोई पोशकत्व नहीं होता है रोज रोज ऐसी चीज़ें खाने से हमारा शरीर कमजोर होता जाता है और कई तरह की बिमारियां हमारे शरीर में घर कर जाती है जिस तरह पौधे को पनपने के लिए अच्छी खाद और पानी चाहिए उसी तरह शरीर को मस्बूत बनाने के लिए अच्छे पोशक कत्वों की जरूरत होती है जो सिर्फ घर के खाने से ही मिल सकती है बाहर की चीजों से नहीं मैं समझ गया पापा अब मैं अपने पौधे को अच्छी खाद और पानी दूँगा और खुद भी अपसे सिर्फ घर का खाना ही खाऊंगा आज से बाहर की चीज़ें बिलकुल बंद उस दिन से राजू घर का खाना ही खाने लगा और अपने पौधे को अच्छा खाद और पानी देने लगा इससे कुछी समय में उसका पौधा फिर से लहला हा उठा सब्सक्राइब कीजिए और हां बेल आइकोन पर क्लिक करना मत भूलिएगा